ओम काली महराजी ओम काली एक सवार है महराजी जो दादातर शिश्यों और भक्तों के मन में हमेशा आता ही होगा जिसके चलते एक द्वीधा मनस्तिति का निर्मान होता है जैसे की हमें क्या पूरी तरीके से शाकारी होना चाहिए या मासाहरी होना चाहिए क्योंकि मासाहर करने वाले लोग मासाहर के भी कड़ी बार फाइदे बताते जाते हैं तो आपसे निविदन है किस विशे पर आप विस्तार पूर्वक्त हवे मार्ध दर्शन करें जी महराजी अगर आपको सुखी रहना सुखी रहना है तो आपको दूसरों को दुख नहीं देना चाहिए क्योंकि कर्मपल विवस्ता के अंतर के जो हम कर रहे हैं वो गुम रहे होंके अपने पर वापस आ जाता है अगर आप दूसरों को दुख दे रहे हैं तो दुख पक्त होगा क्योंकि जो दे रहे हैं वही बापस आएगा जो भो रहे हैं उसी की पसल निकले अगर हम पशुपक्षियों को काट पिटते हैं खाते हैं तो वो जो बिना वेदना के मिलता है के मास वेदना से ही मिलेगा और जिसकी थाली में चीथ पुकार भरा खाना है उसके जीवन में भी भयंकर चीथ पुकार उत्पन होगी जरूर होगी जरूर होगी जैसे कर्मी है वैसा पल आज नहीं तो निश्चित कल है आज नहीं तो कल भुगतना पड़ेगा भुट्या अवश्य भोगने पड़ेंगे वो कर्मा सभी प्रकार के जो हमने किये हैं अच्छे हथवा बुरे इससे बुरा क्या कर्म हो सकता है कि हथ्या करके खा लो इसको इससे बुरा राच्चसी काम होता क्या है अपने जिद्वा की तुप्ती के लिए अपने चोचलों के लिए व्यक्ति उन तरत्य हुए जिवों पर करुणा नहीं करता है दया नहीं करता है उनको खा लेता है इससे निर्दईता और क्या है अपने बच्चे को कोई हमारे सामने काट पीट के खा लेते और उर्गी के सामने वो बक्री के सामने उसको बच्चो को काट बिटके खाया जाता है, हमारे हाथ को काट के कोई खाये को, कितनी तकलीब हो, एक सुई लगती है हमको, तो हमको कितना पिडा होती है, वो प्राणी जब उसको हलाल किया जाता है, तो कितना तड़ता है वो, कितना तड़ता है, इसमें भी नॉन्वेज तरदन को पूरा काट है आधाहर थाफ लगा है तो जो जटके से मार रहे हैं तलब रहा है लेकिन जटके के जटे जहें, मरा हुआ प्राईी कम तड़प रहा है, और उससे कभी उना जाता अब को हलाल का प्राईी तड़प रहा है, पाप तो दोनों तरफ भाई दी भाईया, पाप तो है जी। लेकिन लोग बोलते हैं जटके में मारने से कम बाफ लगेगा क्योंकि वो कम तर्पेगा लेकिन तर्पेगा तो जरूर भईया अब जटके का खाओ कि हलाल का खाओ बाफ तो लगई ही रहा है भुगत ना पड़ेगा जाओगे गाँ अगर जबानी के जोस में बोल रहे हैं कि देख लेंगे जो होगा वो बुड़ा आपे में सहन नहीं होती वो पीड़ा है सहन नहीं होती वो पीड़ा है स्वास्ते के लिए बड़ा अच्छा है फलाना है डिकलाना है यह है वो है अगर कुछ अच्छा है भी हम तो वैयनिक पद्दति से वो सिद्ध हो चुता है कि वो खास्ते के लिए बहुत ही बुरा है अगर कोई बोलता है अच्छा है तो भी इतने से फाइदे के लिए इतने दुख कौन ले अग्याई लोग ही ले मनुष्य का अहार ही नहीं है मास खाना है मनुष्य का अहार ही नहीं है मासा हरी और सुद्ध शाका हरी प्राणियों की शरीर की तो रचना होती है मासा हरी शाका हरी प्राणियों की शरीर की रचना वो प्रकुलती के द्वारा एकदम अलग-अलग है मास खाने वाले प्राणिये शाक नहीं खाते भाजी पाला भल भूल नहीं खाते और शाका हैरी प्राणी मास्क नहीं खाते गाय, बैल, बक्री, भोडा, हाखी ये सारे प्राणी जो शाकारी है वो जीवन में कभी मास्क नहीं खाते और जितने भी मास्का हैरी प्राणी हैं बाग, सीह, चीता ये कभी शाक नहीं खाते ये तभी फलकूल नहीं खाईगे, बिल्ली के सामने आप शेव रग्दो खाईगी थोड़ो, बंदर के सामने अंडा रग्दो नहीं खाएगा, हाथी गोड़ा भी अंडा नहीं खाएगा, मास नहीं खाएगा, मनुष्य खुद को सर्वभक्षी बोलता है, सब कुछ खाने माला बोलता है, प्रकुर्थी चक्रम है सबसे उपर, अपने आपको मानता है, प्रकुर्थी पे सबसे अत्याचार गादाई मनुष्य ही करता है, रभुगत्चा है फिरू मासा हारी प्राणियों की शरीर की रचना से मनुष्य का शरीर बिल्कुल नहीं मिलता है, चुद्ध शाकारी प्राणियों के शरीर से ही मनुष्य का शरीर मिलता है, शाकारी प्राणियों का मुख से लेके गुददवार तक के 21 फिट होती है अकड़ी, और मासा हारी प्राणि और वो घास खाती ही नहीं, उनका शरीर बनाई नहीं, उसके लिए भल भुल खाने के लिए, पन खाने के लिए। और शाकारी प्राणियों की आतड़ी 21-21 फिट को होती है, नरुष्य की भी 21 फिट है आतड़ी। उसमें मास खस जाता है, चड़ता है, नाला विद्रो गुत्वन न करता है। मासाहारी प्राणियों को पसीना नहीं आता है, शाकारी प्राणियों को सबको पसीना आता है, मनुष्यों को भी पसीना आता है। शाकारी प्राणियों जैसे। मासारी प्राणियों के दाद एक्दम ऐसे तिक्ष्ण होंजे हैं, शाकारी प्राणियों के दाद तिक्ष्ण नहीं होते हैं, शाकारी प्राणियों के गाल होते हैं, गाल, मासारी प्राणियों के गाल नहीं होते हैं, मूह थटा हुआ होता है, जबला एक्दम बड़ा खुलत माशतरय प्रणियों को गाल होते हैं, उनका जबड़ा बड़ा खुलता है, वो चबाते नहीं है पदारथों को, वो मास्त को चबाते नहीं हैं, तोड़ऊ-टोड़ते निगलते हैं, चबाना उनके काम नहीं ही, सारे शाकारी प्राणी चबाते हैं, मा मनुष्यों के दाद तिक्ष्ण नहीं है, जिससे वो सीधे मास को तोड़ नहीं सकता, किसी भी प्राणी को मनुष्य सीधे नहीं खा सकता, उसके दाक ही तूँ जाएंगे, अगर वो कोशिश करेगा. बिना शस्क्र के मनुष्य शिकार भी नहीं कर सकता, मासारी पाणियों को शिकार करने के लिए किसी शस्क्र के आपशक्ता नहीं है, उनको नातुन बड़े तेज है, उनातुन से ही शिकार कर लेंगे, खाभी के चट कर लेंगे, मनुष्यों को चूला चाहिए, चक्तु चाहि के लिए मनुश्य के पॉद्व भार नहीं सकते किसी चीज AGA니 कर गार है मनुष्भी का शैकारी प्राणियों का अंधेर भुता अंधेells को अंधेले में नहीं दी ता आ मनुश्य को कि मासारी प्राणियों को सब नीए भुता अंधेयु मासा आई पाणी पैता होते बराबर अपने बच्चे को खा सकते हैं मिल्ली, शेर, चीता, कुत्ते, कुत्याएं ये पैता होते बराबर अपने कमजोर बच्चों को खा सकते हैं जो बच्चे उनके कमजोर होते हुँँपों चक्कर जाते हो शाकारिबशुआरी अप्ड़्च नहीं खाते, मनुस्य लेकिन शाड़े मासारी जियों अपने बच्चों को खाती है जो फम्हार बच्चा है उसको चटकर जाएगी ये मासारी मादा आए मासा हारी सारे के सारे प्राणी हिंस्र है हिंस्र है हिंस्र है हिंस्र वो अटेक करते हैं अगर बड़ा प्राणी है तो वो मनुष्यों की विखाय जाएगा कोई भी शाकारी प्राणी मनुष्यों पर एड़म अटेक नहीं करते जब तक वो डर मिला मनुष्य भी शुद्ध शाकारी जो लोग निरंतर है वो जल्दी किसी भी अटक नहीं करते। लेकिन मासाहारी वेक्टी को बढ़ा दुस्रा आता है, चिल्चिडायत होती है। मासाही वेक्टी को आप सरकस में गाया हो कभी तो देखते होंगे पिजड़े में जो बाग शेर है। जू में जाते होंगे तो देखते होंगे निरंतर मंद्रा रहे होते हैं, निरंतर उनको बेचा ही नहीं रहती है, वो शान्त नहीं रह सकते। मासाहरी वेक्ति शान्त नहीं रह सकता है। उसको निरबतर चिड़कड़ा हाड वेचे नहीं होती ही रहती है। तिकि उसके पेट में मसांगड़ा हुआ है। उसके नक्तिया करके मुर्दे गाड़े हुए है। बूचल खानों मेंसे, गतल खानों मेंसे जाब अपरें मुर्गे गाए भयात बयाल काटे जाते हैं। उसमें से इतनी निगेटिव इनर्जी निकलती है, इतनी निगेटिव इनर्जी निकलती है, महसाहरी गट्ति के शरीय से भी भाई निगेटिव इनर्जी निकलती है। इसलिए महसाहरी लोगों के घर में सुक्षानती होना बहुत कटिक हो जाता है। अगर हमें सुखी रहना है तो हमारे जो लक्षण है सुद्द साकारियों से ml खाते है तो हमें सुद्द साकारी ही रहना चाहिए प्रकृती ने हमें सुद्द साकारी बनाया है और जो इस्वर को मानते हैं वो लो उनकी लिए वीडियो है, मानते लिए हिस्वot निप को देखोई मा ने इस्वot को मानते हैं, वो इस्वot नियाई वुब भश खापो भी मानना चलिये उन्होंगे हम अगर दूसरों का बुरा करते हैं तो हमारा बुरा होगा, हम अगर बटने मुर्गों को काटपीट के खा रहे हैं, तो हमारा भीर बजी हाल होने माला है एक दिन, हम भी होस्पिटलों में तलब-तलब के मरेंगे। कोई अपवाद हो भी सकता है, जल्म जल्मांतर के हिसाब होते हैं। इसलिए जिनको सुखी रहना है वो मासाहर कर्शत प्रकिशत त्यागत है, कोई बुलता है अंडा शाकारिये, काई का शाकारिये। है गर्भ है, वो मर्गी का गर्भ है, नहीं बाबाय। आसक तो इंजेक्शन दे देकर अंडे पैदा करते है। अर्य वो मरगे महीं तेही है, मिरगे महीं पीने यही नगाता हे। जारन ने कोई चीज नगरेंगे इंजेक्श कर रहा है तो मनुष्यौन दूद चल जाता। लेकिन ये जो चीज़े एंडा वेंडा हो ये मांस ही है, वो गर्भ है, गर्भ है वो अईए वो गर्भा मुर्गी से चुराया जाता है, जो मुर्गी का ध्यानिन होता है, तब कुराया जाता है पर उसकी दीचे जिससे उसके शरीर में उसनथा बढ़ती है क्लिक साथे वहलाँ के बहुत कखिन है उनके पारिबारिक संबंद मदुर रहना बहुत कखिन है जिनके हंतक्र में दया नहीं है वहाँ धर्म निवास नहीं कर सकता तुलजिदार जी महाराइक बोलते हैं दया धर्म का मूल है पाप मूल अभिमान तुलसी दया न चाड़िये जब लग घटमे प्रा मैं दया धर्म का मूल है अगर जहां पे दया नहीं है तो वहाँ पे धर्म नहीं है और जहां धर्म नहीं है और जहां धर्म नहीं है और जहां धर्म है वहाँ दुख्या है अगर सुखी रहना है तो हमें धर्मिक बनना पड़ेगा धर्म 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 होगी और द्धर्म का मूला अधार की दया है, पश्वक्षियों की दया, दुखियों की प्रति दया, कितनी खुलूरता है, कोई तलपरा अपने सांने हैं, या कुछर खाने में तलपा हुआ पन लाइए, जो माधा ही लोग है, एक बार वो बक्रे मुर्गे के कटने का वीडियो देखो िए बहुत सें अना काटे जाते है, जो माधेयों का अधा लिए, वहां कामाध्षा में वाय से नाटे जाते हैं, दूसरे दिन मुणी पढ़ा के ठाते हैं, सामेने सुना, अलि-अलि-अलिक्षियों का aduna नाटे हैं? भोग ना पड़ेगा, पिर हमारे जैसे लोगों के पास में आते हैं, वावाजी बडी तक्लीव में है कुछ करो, वावाजी बडी तक्रीव में है कुछ करो, अब क्या करें कि हम, अवश्यमेव भॉक्त अब्यम कृतन कार्म शुखा शुखा मुझा, जिसका घर वो सबकुछ समझता है उनको भी, सबकुछ समझता है उनको, सबकी जीने की इच्छा है, जीओ और जीने देना चाहिए, जीना चाहिए, जीना चाहिए, आनंद से जीना चाहिए, जीने देना चाहिए, और जो कुछ को भी जीने देना चाहिए, और जो कुछ के शुख के लिए सबेद मुशली का उच्छी पॉडर वसल्द कुसमा कर रहे से अच्छी च्या उच्छी है आए को खाओ जिससे अच्छा शरीर बने मास खाने वाले ऐसे कौन से वह हो बहुत बड़ पहलवान चाहो चले हैं और पाक का भन्डार भरेगा एक फायदे के लिए बागी का इतना खाना पाक कर रहो घो जो पराण से पॉर остना से तर्मaur का पहलवान 집न मौन बद्वाय जाएंगी कहाँ पर दिस्ट्रॉइ नहीं होती ही वो भुगत्ने से ही डिस्ट्रॉइ होगी भुगत्ने पर ही पाकों से नहीं उत्ती है कालीमा को बदनाम कर दिया है तो द्वगड़े पर मुर्गे काटेंगे और खुदी चठ कर जाएंगे जी महारब जी विर्कालीमा क्या खाती है चपन भोग लगा हो यहां से एक लड्टू आयो नहीं होने वाला वहां से खुदी चठ कर जाने वाले है दूसरी दिन जो शाकारी लोग है वो चपन भोग लगा रहे है जो मास खाने वाले दारुपीने वाले है जाने दारों की धार दे रहे है मास खार रहे है और भुगतेंगे वाले है नहीं नहीं हम तो शात्री है है कि हमको तो अधिकार है काटने पिटने का लिखा हुआ है शास्त्रों में का है कि शात्रीयों को काटने पिटने का अधिकार है पशपशियों को जरह हम भी देखें शास्त्रों में, अन्याई अध्याचारी को काटना, ये पुन्यप्रत है, वो इदुष्ट प्रभुत्षी का है, राष्टर का सस्त्रु है, तो उसको माल डालना ये पुन्य है, सेना, इतने सारे राष्टर के सस्त्रुओं को भुन डालती है, माल डालती ह उनको कोई पापी नहीं बोलता उन्यवान नहीं है वो राश्टर के सब्तुओं का धर्म के सब्तुओं का नाश कर रहे हैं दुष्टों का इंकाउंटर कर देती है पुलिस तो पुलिस को पाप लगता है नहीं लगता त्यूकि उसने दुष्टों को मारा है मारमाट अपने आप में पाप पुन्य नहीं है, उसके पीछे का पुद्धिष्च पाप पुन्य करता है, निकुष्ट अस्वारत के लिए खाने के लिए बश्वक्षियों को मारते हैं, तो पाभी पाभुगत ना पड़ेगा, किदरी भी पूजा पाट कर लो, कोई फायदा काली आ जाएगी, मास खाने के लिए काली आने माली है, अना मुत्वोटि ब्रह्मान दोगी अधीश्परी इसके लिए फृत्वी का, फृत्वी एक धुल के का के बराबर है, उसको बाकरे फृत्व के खाएगी वो, अरे वो कुछे नहीं खाती, भुप्ताम यत्या तवस् पृत्री है काली काम की काम, बदनाम करके रखतिया काली मापो लोगों, बदनाम करके रखतिया, धर्म की बोकल लेके जाते हैं, एक धक्चन नेवी के तांसे जमीन को खड़ दिया वाके खुंचक, अरे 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 अरे, बदनाम कर रहे हो धर्म को, धर् कर देगा है इसी लिए हींडुों का इतना नुफ्सान हो गया है अ Auf और है भाराथीurn specialized a жизни को इधा थर्मेदी खाष कर दिया के काल भहरों भाग्मान को बर्तनाम करतीया दालू चड़ा चड़ा कें, देख धक्डन दालू काल भहरों को बागी खुद चच, बुले काल भहरों ने पी, करसे काल भहरों का अपमान करके कोई सुची रह सकता है, करसे काली मां का दुरुगा माई का चंडी माई का अपमान करक कुछ तो भी बेख कुछ तो धया कुछ तो धया परशुप अक्षियों के प्रती कितनी नगेटिव एनर्जी संजार में क्रियेट हो रही है महां सारीयों के कारण और खुद भी दुखी है कुछ भी दुखी है नहीं हमारी तो भुल्देवी काली है मेरे घर में भी प्रथा थी बली प्रथा ये शरीर तथा कथी तक शत्रीय पुल में पैदा हुआ है ये शरीर से लिकिन मेरी माय के श्याधि हो प्रसाDERत करो तो उसने साही प्रसाएबं कर दी। वह भी चंदी की परमाराद रस ती। उसने साही प्रसाय प्रसाएबं कर दी। बड़े कुझ्रुट बोल ले लगे। बच्चे नहीं होगे तुझे.. अरे तरे समपत्तिका नाज हो जाएगा साई, ठीके जी झी घराब होजाएगी, द्विद्रजय बच्च माल जाएगैंगे, द्वीवाहेटी रिधा, द्वाहे पाइस में बाको फिर हम तीन तीन पैदा होगे, तारतर पैदा होगे हम दो, दो बड़े विज्या, बड़ी बहें, अरे चौथा मैं, कालिमान आराज होती थी, तो हम पैदा ही होती थी, पिता जी की प्रपरटीया थी, दादा जी की अच्छे भाव में लिग गई, पैसे बाजे बन गएगा, अगर देवी प्रकुप तो होता थी, प्रकुप होता था कालिमा का, तो दरिद्रता हो जाती थी, सारा घर सुद्धर साका ही होगा मेरी मा के आने से, लोगों ने बोला था, तू विद्वा हो जाएगी, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, फलाना ढिकलाना, मास खाने मा जिनके आप भली चलती हों कि आप कोई विध्वानी है क्या और मेरी मा सुहागन गई छे साल पेले मेरे पिता की है अभी भी मा सुहागन गई है अखंड सवभाग के बती लगता है उसके नाम के सामने आब कि आप सारे अधान दे दिये चंडी माहिने काली माहिने तो इनाराग नी है वäre आखंड़े मुझ आखंड कर दिया कैया अरे दया करिए पाक्षियों पे धर्म के नाम पर दर्म करो के तो दुख्षी रहोगे ... तुछी रहोगे, सावधान हो जीए, काली मा का वेटा सावधान कर रहा है, ओम काली